अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel SK World. आज मैं लेकर आई हूँ अपनी यूट्यूब फैमिली के लिए फ्रूट cake की इतनी ज़बरदस्त सी recipe जिसे बनाना कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसानी के साथ ये तैयार हो जाता है। आज की वीडियो डिटेल वीडियो है। डिटेल वीडियो का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि बहुत ही लंबी चौड़ी वीडियो है, बल्कि इसका मतलब ये है कि cake का सामान कहाँ से मिलता है, कैसा दिखता है, ये सब मैं आज आपको कम्प्लीटली गाइड करने वाली हूँ। विदाउट स्किप किए वीडियो कंप्लीट देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे बेकिंग पेपर। बेकिंग पेपर कुछ इस तरह का दिखता है, ये इजीली मार्केट में मिल जाता है। अगर लॉकडाउन की वजह से आपको बेकिंग पेपर कहीं से भी नहीं मिल रहा तो बेकिंग पेपर को कैसे तैयार करना है इसकी डिटेल वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे देती हूँ, आप इसे ज़रूर देखिएगा। और फिर cake मोल्ड लेंगे और उसमें मैदा थोड़ा सा छिड़क देंगे। और अब बेकिंग पेपर को ऑयल से ग्रीस करेंगे। इसकी दोनों साइड को अच्छी तरह से ग्रीस करना है। यहाँ पर हमने बेकिंग पेपर को ग्रीस कर लिया है। और अब cake मोल्ड लेंगे और उसमें बेकिंग पेपर को इस तरह से लगा देंगे। अब जो cake मोल्ड की जो साइड्स हैं इसको भी अच्छी तरह से हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। cake मोल्ड ग्रीस हो गया, अब इसे रखेंगे साइड पर। और अब एक बॉल लेंगे और उसमें शामिल करेंगे दो अदद अंडे। साथ ही साथ इसमें शामिल कर लेंगे हाफ कप चीनी। और अब इसे अच्छी तरह से फेंट लेंगे। यहाँ पर मैंने शुगर पाउडर यूज़ नहीं किया, यहाँ पर मैंने नॉर्मल चीनी यूज़ की है जिसे दानेदार चीनी कहा जाता है। तो इसलिए इसे बहुत अच्छी तरह से आपने मिक्स करना है ताकि ये चीनी इसमें अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो जाए। अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ four tablespoon oil. Four tablespoon इसमें डालने के बाद ये थोड़ा सा ऑयल इसमें बच गया था, वो भी मैंने इसमें शामिल कर लिया। अब इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इसमें शामिल करूंगी वनीला एसेंस। वनीला एसेंस कुछ इस तरह से दिखता है। ये भी मार्केट में बहुत ही आसानी के साथ मिल जाता है। ये इसलिए इस्तेमाल होता है कि ताकि अंडे की स्मेल ना आए। वन टेबल स्पून वनीला एसेंस इसमें हम शामिल करेंगे और फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें शामिल करेंगे बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर इसमें हाफ टेबल स्पून शामिल करेंगे। बेकिंग सोडा इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना, सिर्फ बेकिंग पाउडर ही इसमें जाएगा। और अब हम इसमें शामिल करेंगे एक कप मैदा। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इतना मिक्स करना है कि इसमें कोई भी लम्स ना हो।
साथ ही साथ इसमें शामिल करेंगे हाफ़ कप दूध। और अब मैं इसमें शामिल करूँगी फूड कलर, जो कि येलो कलर है मेरे पास। फूड कलर डालने का मकसद ये है कि इसका कलर बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। ये देखिए मैंने फूड कलर इसमें शामिल कर लिया है और इसे अब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और अब इसमें शामिल करेंगे टूटी फ्रूटी। मेरे पास दो कलर में थी, रेड और ग्रीन, वो मैंने इसमें शामिल कर ली है। यहाँ पर ये मिक्स हो गया है। अब इसे हम ट्रांसफ़र करेंगे cake मोल्ड में। बैटर को cake मोल्ड में डाल दिया है। अब इसे टैप करेंगे। अब एक बड़ा सा पतीला लेंगे, उसमें शामिल करेंगे एक थैली नमक और एक स्टैंड भी इसमें डाल देंगे। और अब हम इसमें cake मोल्ड भी रख देंगे। इसे बिल्कुल लो फ्लेम में आपने पकाना है। इसे तैयार होने के लिए एक घंटा भी लग सकता है या एक घंटा से थोड़ा सा टाइम ऊपर भी हो सकता है। और अब इसे कवर कर देंगे। तो यहाँ पर जनाब थर्टी मिनट्स हो गए हैं और ये देखिए मैंने सोचा कि आपको दिखा दूँ कि कितना अच्छा cake बेक हो रहा है। और अब थोड़ी ही देर में ये तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर हो गया है पूरा एक घंटा और cake बिल्कुल रेडी है। टूथपिक के ज़रिए आप चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए टूथपिक बिल्कुल क्लीन वापस आई है। मोल्ड को निकालने के बाद आप इसे इस तरह से टैप करेंगे, मोल्ड cake की साइड छोड़ देगा और इस तरह से बर्तन के ज़रिए आप इसे निकाल सकते हैं। ये देखिए नीचे से भी कितना परफेक्ट बेक हुआ है। अब इसका बेकिंग पेपर हम रिमूव करेंगे। ये देखिए कितना कमाल का लुक आया है। और अब इसको कट करेंगे। बहुत ही सॉफ्ट ये cake तैयार हुआ है। मैं आपको एक पीस कट करके दिखाती हूँ। अंदर से भी इसका लुक देखें कितना खूबसूरत लग रहा है। और अब इसी तरह से बाकी पीस भी कट कर लेंगे। इस recipe को ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझसे शेयर कीजिएगा कि आपका cake कैसा बना। आप अपनी डिश की पिक्चर हमारे से शेयर कर सकते हैं on my Facebook page that is SK World. Just पाँच मिनट की मिक्सिंग के बाद विदाउट ओवन ये मज़ेदार सा cake बनके तैयार है। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो के बाद मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको cake बनाने में कोई मुश्किल नहीं होगी। आप बिल्कुल आसानी के साथ ये मज़ेदार सा cake बना सकते हैं और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हैं। मुझे दीजिए इजाज़त, मैं फिर हाजिर होंगी एक नई और बहुत ही आसान सी recipe के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।